सफ़ा नंबर एक सौ इक्यावन। Sabaq बीस। तितली और गुलाब। एक थी तितली और एक था गुलाब का फूल। दोनों बाग के एक कोने में अलग थलग रहते थे। तितली गुलाब के फूल को अपना सुहाना नाच दिखाती और गुलाब उसे देख देख झूमता और मारे खुशी के अपनी सारी पत्तियाँ खोल देता कि तितली जितना रस चाहे चूस ले। दोनों में दोस्ती थी और अपनी चंद रोजा ज़िंदगी खुश खुश गुजार रहे थे। बाग के जिस हिस्से में ये दोनों रहते थे, वो ऐसा बेरौनक था कि तितलियाँ और भंवरे उधर कभी रुख ना करते थे। वहाँ गुलाब का सिर्फ़ एक ही पेड़ था। उसमें कलियाँ तो कई थीं, मगर फूल यही एक खिला था। चुनांचे तितली गुलाब के फूल को दुनिया का सबसे हसीन फूल समझती थी और गुलाब का फूल तितली को दुनिया की सबसे हसीन तितली। दोनों की ज़िंदगी बड़े अमन और चैन से गुजरती थी। एक दिन इत्तेफाक से तितलियों का एक झुरमुट उधर आ निकला। वो सब की सब हसीन थीं। उनके पर रंग बिरंगे और नाजुक थे और उन पर निहायत खुशनुमा चित्तियाँ पड़ी हुई थीं। ये तितली खूबसूरती में उनकी गर्द को भी नहीं पहुँचती थी। उसके पर नाजुक तो थे, मगर उनका रंग न सुर्ख था, न नीला और न अरगवानी। वो सफ़ेद थे और बस। सफ़ा नंबर एक सौ बावन। तितली और गुलाब का फूल बड़ी हैरानी से उन्हें देखने लगे। ये झुरमुट बाग के उस कोने में सिर्फ़ पल भर के लिए रुका और फिर आगे बढ़ गया। तितलियों को शायद बाग का ये वीराना नापसंद आया। उन्होंने ये समझकर कि यहाँ हमारे हुस्न को परखने वाला तो कोई है नहीं, यहाँ क्या ठहरना। बाग के उस हिस्से का रुख किया जहाँ चहल पहल और गहमा गहमी थी। रंगारंग और किस्म किस्म के फूल खिले थे। संगमरमर का हौज था। वो चाहती थीं कि उसके शफाफ पानी में अपना अक्स देखें और हौज की लाल लाल खूबसूरत मछलियों से बातें करें। उन तितलियों के इधर आ जाने से उस तितली और गुलाब की ज़िंदगी जैसे यक बयक बदल सी गई। अब वो पहले की तरह खुश ना रहे। तितली को आज पहली मर्तबा मालूम हुआ कि दुनिया में इससे कहीं बढ़कर हसीन तितलियाँ मौजूद हैं। उसका दिल टूट गया। उधर गुलाब का फूल अपनी दोस्त को गमगीन देखकर दिल ही दिल में कुढ़ने लगा।
आज तितली न पहले की तरह गुलाब के इर्द गिर्द नाची, न उसकी पत्तियों पर बैठकर रस पिया। दिन भर दोनों चुप चुप रहे। आखिर दिन तमाम हुआ और चारों तरफ़ शाम का अंधेरा फैलने लगा। तितली रात को हमेशा गुलाब के फूल की गोद में सोया करती थी, मगर आज वो उसकी शाख के उन पत्तों में जिनमें कांटे ही कांटे थे, मुँह छुपाकर पड़ी रही। मालूम होता था अपनी बदसूरती की वजह से गुलाब के फूल से दूर रहना चाहती है। रात हुई, परिंदों के चहचहे थम गए। हर तरफ़ खामोशी छा गई। जुगनू रोशनियाँ ले लेकर बाग में चौकीदारी करने निकल आए। सब चरिंद परिंद सोने की तैयारियाँ करने लगे, मगर गुलाब के फूल को नींद कहाँ। वो अपने दोस्त के गम का राज समझ गया था और दिल ही दिल में ऐसी तदबीरें सोच रहा था जिससे तितली हसीन बन जाए। सफ़ा नंबर एक सौ तिरपन। आधी रात गुजर गई, मगर फूल अब भी सोच रहा था। यकायक एक तरकीब उसके जहन में आई। उसने झुककर तितली की तरफ़ देखा। वो उससे थोड़े ही फासले पर शाख के हरे पत्तों में बेखबर सो रही थी। फूल ने अपना सारा ज़ोर लगाकर अपनी पत्तियों को सुकेरना और उनकी नाजुक रगों से सुर्ख रस खींचना शुरू किया। इस अमल से फूल को बहुत तकलीफ़ हुई, मगर वो फिर भी खुश था, क्योंकि ये सब तकलीफ़ वो अपनी दोस्त को खुश करने के लिए उठा रहा था। थोड़ी देर में फूल की कटोरी से सुर्ख सुर्ख कतरे उस जगह टपकने लगे, जहाँ तितली अपनी बदसूरती का गमनाक ख्वाब देख रही थी। रात भर गुलाब के फूल के ये सुर्ख सुर्ख कतरे तितली के मलगजे परों पर गिरते और उनमें जज्ब होते रहे। सुबह को सूरज की पहली किरण पड़ते ही तितली की आँख खुल गई। उसकी नज़र जैसे ही अपने परों पर पड़ी, उसके मुँह से खुशी की चीख निकल गई। अब उसके पर उन तितलियों के परों से भी ज़्यादा खुशनुमा थे, जो एक दिन पहले उधर से गुजरी थीं। सफ़ेद सफ़ेद परों पर सुर्ख सुर्ख चित्तियाँ यूँ चमक रही थीं, गोया तितली के परों पर नन्हे नन्हे लाल टके हों। एक बात उसके परों में ऐसी थी जो दुनिया की किसी तितली के परों में नहीं थी। वो ये कि उसके परों से गुलाब की भीनी भीनी खुशबू निकलती थी, जैसे गुलाब का इत्र लगा रखा हो। सफ़ा नंबर एक सौ चौवन, मश्क, लफ्ज और मानी।
सुहाना,
प्यारा, लुभाने वाला, खूबसूरत,
हसीन, झुरमुट,
झुंड,
खुशनुमा,
अच्छा लगने वाला,
अरगवानी,
गहरा नारंगी, सुर्ख,
गहमा गहमी,
चहल पहल,
शफाफ,
साफ सुथरा,
दिल टूटना,
मायूस होना,
गमगीन,
गम में डूबा हुआ, भेद,
राज, गमनाक,
गम से भरा हुआ,
मलगजा,
मिट्टी के रंग का, एक खूबसूरत कीमती पत्थर।
लाल।
गौर कीजिए।
तितलियाँ फूलों से अपनी ग़िज़ा हासिल करती हैं और रंग बिरंगी तितलियों के बैठने से फूल और भी खूबसूरत नज़र आते हैं।
सफ़ा नंबर 155।
आमतौर पर गुलाब की क्यारी को गुलाब का पौधा कहा जाता है, लेकिन यहाँ मुसन्निफ ने उसे गुलाब का पेड़ लिखा है। इस कहानी से यह Sabaq मिलता है कि इंसानों की तरह दूसरे जानदार भी दोस्तों के लिए कुर्बानी का जज्बा रखते हैं।
सोचिए, बताइए और लिखिए।
एक, तितलियों के झुरमुट को बाग का वीरान कोना क्यों पसंद नहीं आया?
दो, तितली को कैसे पता चला कि दुनिया में उससे भी हसीन तितलियाँ मौजूद हैं?
तीन, तितली को किस बात का अफसोस था?
चार, गुलाब का फूल क्यों नहीं सो सका?
पाँच, सूरज की पहली किरण पड़ते ही तितली की आँख खुली तो उसने क्या महसूस किया?
खाली जगहों को दिए गए लफ्जों से पुर कीजिए।
हैरानी, भीनी भीनी, तितलियों, हसीन, खूबसूरती, खुशनुमा।
एक, एक दिन इत्तेफाक से खाली जगह का एक झुरमुट उधर आ निकला।
दो, वो सब की सब खाली जगह थीं।
तीन, उसके परों से गुलाब की खाली जगह खुशबू निकलती थी।
चार, इन पर निहायत खाली जगह चित्तियाँ पड़ी हुई थीं।
पाँच, ये तितली खाली जगह में उनके गर्द को भी ना पहुँचती थी।
छह, तितली और गुलाब का फूल बड़ी खाली जगह से उन्हें देखने लगे।
सफ़ा नंबर 156। दिए गए लफ्जों के नीचे उनके मुतज़ाद लिखिए।
खुशी, वीरान, फूल, बदसूरती, तकलीफ़, खुशनुमा, खुशबू।
इस Sabaq में कुछ अल्फाज जोड़ों में इस्तेमाल हुए हैं। उन लफ्ज़ों को इशारे के मुताबिक सही तरतीब से लिखिए।
मिसाल, रंग बिरंगे रंग बिरंगे, चहल, रंगा, गहमा, यक, चरिंद।
रंग, पहल, बयक, परिंद, गहमी।
यहाँ कुछ अल्फाज दिए गए हैं और दो खाने दिए गए हैं। एक खाना इसमें मारफा का है और दूसरा खाना इसमें नकरा का। दिए गए लफ्ज़ों में से इसमें मारफा और इसमें नकरा तलाश करके सही खाने में लिखिए।
रस, शाख, कलियाँ, रात, जुगनू, हौज। भंवरे, चौकीदार, गुलाब। सफ़ेद, अरगवानी, इत्र, लाल, तितली, फूल, बाग।
सफ़ा नंबर एक सौ सत्तावन। यहाँ कुछ तस्वीरें दी गई हैं। तस्वीरों में एक गुलाब, एक तितली, एक इत्र, एक हौज और एक सूरज को दिखाया गया है। इन तस्वीरों के अल्फाज को अपने जुमलों में इस्तेमाल कीजिए। दिए गए जुमलों को दुरुस्त करके लिखिए।
एक एक था तितली और एक था गुलाब की फूल।
दो, तितली गुलाब की फूल को अपना नाच दिखाता।
तीन, गुलाब उसे देखकर झूमती।
चार, दोनों में दोस्ती था। इसी के साथ ये Sabaq यहीं पर ख़त्म हुआ।